सो हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। अगर आपकी 2024 में cbse class 10th या फिर 12th की बोर्ड परीक्षा है तो आपके माइंड में कहीं ना कहीं एक बार ये क्वेश्चन जरूर आएगा कि cbse की जो ये बोर्ड परीक्षाएं होती है तो आखिर क्वेश्चन से कहाँ से उठाकर पूछा जाता है। अगर बच्चों को ये पता चल जाए कि किसी एक पर्टिकुलर जगह से क्वेश्चन से वहाँ से पूछा जा रहा हो तो बच्चे वहाँ से तैयारी करके बहुत ही अच्छा मार्क्स ला सकते हैं। और ऐसा हर साल होता भी है, जिन बच्चों को पता होता है कि क्वेश्चंस यहाँ से आते हैं तो बच्चे वहाँ से तैयारी कर भी लेते हैं और उनका रिजल्ट अच्छा होता भी है। तो आज मैं आप लोग को यही बताने जा रहा हूँ कि कहाँ से जो क्वेश्चंस है वो cbse board examinations में आता है। तो चलिए मैं आप लोग को जो रिसोर्सेज हैं वो आप लोग को एक एक करके बताता हूँ। देखो, cbse की जो बोर्ड परीक्षाएं होती हैं इसमें लगभग 30 टू 40% जो क्वेश्चन होता है वो हर साल ऐसा देखा जाता है कि प्रीवियस ईयर से पूछा जाता है। तो आपका सबसे पहला काम क्या है कि प्रीवियस ईयर्स के Question Paper की तैयारी करना। अब इसके लिए किताब भी आ, हमारे मार्केट में अवेलेबल है, बट वो थोड़ा सा कॉस्टली पड़ जाता है। तो अगर आप किताब खरीदना नहीं चाहते हो तो ये, ये आप cbse के ऑफिशियल वेबसाइट से बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हो विथ आंसर्स। वो भी अगर आपको डाउनलोड करने नहीं आएगा तो मैं डिस्क्रिप्शन पे उसका लिंक दे दे रहा हूँ कि कैसे आप प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस को डाउनलोड कर सकते हो, तो उसको डाउनलोड कर लेना, तैयारी करना। क्वेश्चंस आपका प्रीवियस ईयर से 100% गारंटीड है कि वो पूछा ही जाएगा। 30 टू 40% जो क्वेश्चंस रहेगा वो आपका प्रीवियस ईयर से ही पूछा जाता है। मतलब कि ऐसा समझ लो कि अगर आपने प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस की तैयारी कर ली तो आपको पास होने से कोई रोक नहीं सकता है। ये पहली चीज़ हो गई। दूसरा रिसोर्सेज क्या है, तो दूसरा है एनसीईआरटी की किताब। जो एनसीईआरटी किताब है वो हमारे लिए बहुत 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 ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि एनसीईआरटी बुक से हमारे एग्जामिनेशंस में एटलीस्ट उसमें से भी कम से कम 20 टू 30% क्वेश्चंस रहते हैं। देखो, ऐसा नहीं कि एनसीईआरटी से सारा का सारा क्वेश्चंस उठा के हमारे बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता है, पूरा का पूरा क्वेश्चन नहीं आता है। 20 टू 30% क्वेश्चन आपका मिल जाएगा। मतलब कि अगर आप प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस की तैयारी कर लेते हो, एनसीईआरटी के क्वेश्चंस की तैयारी कर लेते हो, तो आपका समझ लो कि 50% जो नंबर है वो सिक्योर हो जाएगा। और एनसीईआरटी का सॉल्यूशन मैथमेटिक्स का भी हमने एक एक करके जो है अपलोड कर दिया है। अगर आपको देखना होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन पे अपने चैनल का लिंक दे दूंगा, आपको, आप उसको जाके सब्सक्राइब कर लेना और जो भी आपको सॉल्यूशन देखना होगा जिस भी क्वेश्चन का वो आप देख सकते हो। तो एनसीईआरटी की तैयारी ज़रूर करना।
चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, ऐसा नहीं सिर्फ मैथमेटिक्स, एनसीईआरटी का आपका साइंस हो गया, मैथमेटिक्स हो गया, सोशल साइंस है, इंग्लिश है, एनसीईआरटी की सारी किताबें हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस ईयर्स प्लस एनसीईआरटी कर लेते हो 50% मार्क्स सिक्योर हो जाएगा, मतलब कि 80 में आपका 40 मार्क्स समझ लो आ गया है। तो यहाँ पे बच्चों आप लोग को एक चीज़ समझ में आ गया होगा कि 50% जो क्वेश्चंस रहता है वो प्रीवियस ईयर्स और एनसीईआरटी किताब से रहता है। तो अगर आप सिर्फ इन दोनों को फॉलो कर लेते हो तो समझ लो कि 80 में 40 नंबर आपका सिक्योर हो जाएगा। अब बाकी जो 40 नंबर बच गया तो इसमें आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि इस बार और भी आपका जो एग्ज़ाम का जो पैटर्न है वो चेंज किया है। पहले तो 40% ही कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन था, बट इस बार से 50% किया है, मतलब कि 40 नंबर जो आपका क्वेश्चन रहेगा वो कॉम्पिटेंसी बेस्ड रहेगा। अब इसमें आपका बहुत अलग-अलग टाइप से क्वेश्चन रहता है, जैसे असर्शन रीजन में रहेगा, केस स्टडी बेस्ड में रहेगा, एमसीक्यू में रहेगा और भी अदर अदर टाइप्स में क्वेश्चन रह सकते हैं। तो इन सब क्वेश्चंस की तैयारी आप कैसे करोगे, यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है। देखो, इसके लिए cbse ने एक प्रैक्टिस्ड क्वेश्चन भी जो है वो देती है। पिछले साल दी थी, ये स्टार्टिंग किया गया है 2023 बोर्ड परीक्षा से। तो अगर आप लोग को वो वाला डाउनलोड करने नहीं आएगा प्रैक्टिस पेपर तो कमेंट करना, मैंने उसके लिए भी वीडियो बनाया हुआ है, मैं उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। उसमें बिल्कुल नए नए पैटर्न के क्वेश्चन दिए हुए हैं, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन है, एमसीक्यू है, असर्शन रीजन है, केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है, हर टाइप के क्वेश्चन को cbse ने ऑफिशियली निकाल के दिया हुआ है कि इस तरह के क्वेश्चंस की तैयारी करो, आपके बोर्ड परीक्षा में क्वेश्चंस यहाँ से हम देंगे। ठीक है, तो नए पैटर्न की क्वेश्चंस की तैयारी आप लोगों को करना है। तो कुछ क्वेश्चंस वहाँ से भी पूछे जाएंगे, कुछ क्वेश्चंस मैं आप लोग को और भी कुछ हमारी रेफरेंस किताबें रहती हैं वहाँ से मैं आप लोगों को करवाऊँगा नए नए पैटर्न टाइप के क्वेश्चन, नए नए टाइप के क्वेश्चन, जिससे कि आप बोर्ड परीक्षा में 80 में आपका 75 प्लस मार्क्स गारंटी है कि वो आ जाएगा। तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लेना, क्योंकि आगे आने वाले समय में मैं आप लोग के लिए बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ लेके आने वाला हूँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, जो कि आपके एग्जामिनेशंस में जो भी मैं आप लोग को बताऊंगा हूबहू वही क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा में आ जाएगा। देखो, प्रीवियस ईयर्स का एनसीईआरटी का ठीक है, वो आप तैयारी कर लोगे, 40 मार्क्स का तो तैयारी कर लोगे, लेकिन बाकी जो 40 नंबर लाने रहेंगे वो आप लोग के लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा। तो इसके लिए मैं आप लोग कह रहा हूँ कि इसके लिए आपको नए क्वेश्चंस की तैयारी करनी होगी और ये मैं आप लोगों को करवाऊंगा नए क्वेश्चंस की तैयारी। तब तक चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। मिलते हैं दूसरे वीडियोज़ में बहुत ही जल्दी। Thank you, bye bye.